Dear students, welcome once again to our YouTube channel, Civil with Anil. तो दोस्तो आज का हमारा टॉपिक है Pre-Stress Concrete. तो दोस्तो अभी तक हम Rainforce Cement Concrete के बारे में पढ़ते रहे हैं. तो आज हम पढ़ रहे हैं Pre-Stress Concrete. तो Pre-Stress Concrete पढ़ने से पहले हमें Rainforce Cement Concrete और Pre-Stress Concrete के बीच में क्या डिफरेंस है, यह हमें पहले पढ़ना बहुत ज़रूरी है. तो इसको पढ़ने के लिए हमें, हम इस स्लाइड यह उपर जाते हैं, यह हमारे एक स्लाइड है, इस पर आप देख सकते हैं, कि इसके अंदर हमने आपको दिखाया शुरू के अंदर है कि यह बीम है, हमारे पास Simply Supported Beam है, जो कि Unstressed है, मतलब इसके उपर अभी तक हमने कोई भी Super Imposed Load नहीं लगाया है. तो दोस्तों देखिए, जैसे यह जो बीम है, हमारा इसके अंदर हमने Normal Reinforcement इसके प्रवाइड की हुई है, तो इसके अंदर जैसे ही हम Super Imposed Load इस पर लगाते हैं, जैसे इस पर लोड लगता है, तो हमारा बीम इस शेप में Deflect हो जाता है, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं क्योंकि यह Simply Supported Beam है, तो इसके अंदर हमारी Tension निचे की तरफ आती है, तो इसके अंदर Tension जो Steel में Concrete के थूँ ट्रांसफर होती है, तो Concrete की थूँ ट्रांसफर होने की वज़े से क्या होता है, इसके अंदर जो हमारे जो निचे वाले जो Concrete के Fibers हैं, इसके अंदर बहुत होती जादा Minutely इसके अंदर Cracks भी इसके अंदर साथ-साथ Develop हो जाते हैं, वो क्यों Develop हो जाते हैं क्योंकि जो Concrete है, it is not as strong in tension as it is in compression, तो उसकी वज़े से इसके अंदर नीचे बहुत ही Fine Cracks भी इसके अंदर साथ-साथ Develop हो सकते हैं, हो जाते हैं, तो दोस्तों जो इस तरह के जो हमारे Beams होते हैं इसके अंदर, इस तरह के Beams को हम जादा लंबे Span के लिए नहीं बना पाते हैं, तो कि इसकी वज़े से भी है कि इसके अंदर जितना बड़ा हमारा Beam का Span होता चला जाएगा, बज़ लंबाई होती चली जाएगी Beam की, उतने ही जादा इस Beam की Depth बढ़ चली जाएगी Beam की, तो उस मज़े से फिर ये जो हमारा Ordinary RCC Concrete है, it is not suitable for the long span, तो जो इस तरह की कमी थी, तो उस कमी को दूर करने के लिए फिर एक नई टेकनीक इजाद की गई जिसको हम बहुत है Pre-Stress Concrete, PSC, तो उस टेकनीक के अंदर हमने क्या किया, जिस portion के अंदर tension आनी हैं, उस portion के अंदर उस concrete के अंदर हम पहले से ही कुछ stress develop कर देते हैं, तो इसी वज़े से ही इसका नाम Pre-Stress Concrete पड़ा, Pre-Stress का मतलब के concrete के अंदर पहले से ही कुछ stress को develop करना, कुछ stress को पैदा करना, तो इसी वज़े से इसका नाम हमने Pre-Stress Concrete कहा है, तो Pre-Stress इसके अंदर बहुत सारे तरीके हैं उससे इसके अंदर पैदा कर सकते हैं तो डियर फ्रेंट्स अभी फिलाल हम उस टॉपिक के बारे में बात नहीं करेंगे कि वहीं हमें स्ट्रेस कैसे पैदा करनी है अभी फिलाल हम बात कर रहे हैं कि हमने इसके अंदर किसी मेकेनिजम से proper mechanism से इसके अंदर हमने stress पैदा कर दी वो भी stress पैदा की opposite nature की है, opposite nature का मतलबी है कि जो नीचे वाला है, जो हमारे portion है concrete का या beam का जिसके अंदर की tensile stress पैदा, tensile stress develop होनी थी, तो उसके opposite हमने इसके अंदर compressive stress पैदा कर दी, तो जो यह आपको दिखा रहे है, figure number three, four में दिखाया गया है, कि इसके अंदर यह हमने एक किसी medium से, किसी तरीके से, इसके अंदर हमने नीचे वाले portion के अंदर compressive stress पैदा कर दी तो उस compressive stress की वज़े से जो beam था हमारा, उस तरीके से ही इसके अंदर इसके अंदर deflection आ गई तो इसके अंदर आप देख सकते हैं, तो नीचे वाला portion है, हमारे इसमें compression है और उपर वाले fiber जे इसके अंदर tension आ गई है तो इसके अंदर यह deflection उपर की तरफ होगा है, इसको hogging moment भी बोलते है, यह sagging moment है, यह hogging moment है तो इसके अंदर हमने load लगने से पहले ही इस beam के अंदर एक opposite nature की stress पैदा कर दी तो जब यह beam हमारा use में आएगा, use में आने का मतलब यह जब इसके उपर superimposed load लगेगा, यह आप देख सकते हैं जो load इसको लगा हुआ है, तो जो इसके अंदर जो deflection अपवर की direction में है तो load लगने की वज़े से it will become normal यह अपनी normal shape में आ जाएगा मतलब यह है कि इसके अंदर there will be no deflection और इसके जो नीचे वाले जो fibers थे हमारे जिसके अंदर के tension पैदा होनी थी अब इसके अंदर ultimately there is a little bit compression इसमें compressive stress रह जाएगी और अगर compressive stress ना भी रहे तो हम यह कह सकते के there will be no stress जो इसके अंदर compression हमने पैदा की है it will neutralize the tensile stress which is coming through this superimposed load तो इस तरीके से हमने इसके अंदर जो tension जो था हमने उसको बिलकुल stress free कर दिया तो इस तरीके से जो इसके अंदर deflection आना था और deflection भी खत्म हो गया तो इस तरीके का इस्तमाल करते हुए हम बहुत बड़े-बड़े spans के bridges बना सकते हैं और इसके अंदर जो excessive जितनी भी load maximum से maximum जो भी load आ सकता है इसको खत्म कर दिया है तो दोस्ता इस तरीके से हम इस PSC का इस्तमाल करते हुए हम बड़े-बड़े structures, बड़े-बड़े spans के bridges को हम बनाने में सफल रहे हैं तो अब हम अपनी basic पुरानी सबसे पहली slide पर आते हैं तो उसके अंदर जैसे मैंने आपको बता आया है जैसे मैंने आपको बताया है कि इसके अंदर हम compressive stress को introduce करते है before hand in the zone where external load would normally cause tensile stresses उस zone के अंदर जहां पर की जो हम load, external load लगेगा वो उस zone के अंदर tensile stress पैदा करता है वहां पर हमने compressive stress पैदा कर दी the concrete in which technology of pre-stressing is introduced is called pre-stressed concrete उस concrete को pre-stressed concrete का आ जाता है जिसके अंदर की हमने पहले से ही कुछ stress को introduce कर दिया है इसलिए इस technology को हम बोलते है pre-stressed concrete तो जो pre-stress member a pre-stress member is one तो जो member बनेगा उस member को pre-stress member कहेंगे a member is one in which internal stresses are induced in a planned manner मतलब जो की इसके अंदर जो stress पैदा की जाएगी that will be in a very planned बहुत ही जादा planned होगी वो क्योंकि उसके अंदर हमें ये बात में देखना होता है कि कितनी stresses इसमें पच गई है और उसके अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें जो कि हम आगे in the due course of time जैसे आगे हम पढ़ेंगे तो उसमें आपको ये बाते समझ में आएगी कि planned manner का मतलब क्या है so that the stress is resulting from the superimposed load are counter-acted to the desired level ताकि उसको हम एक desired level तक counter-act कर सके तो दोस्तों मुझे उमीद है कि आपको इसका pre-stress concrete का मतलब समझ में आएगा pre-stress का मतलब इसके अंदर की हमने concrete की अंदर stress जो है पहले से ही इसके अंदर हमने पैदा कर दी हो किसलिए ताकि जब बाद में जब इस पर load लगे तो जो इसके अंदर जो stresses पैदा हो उसको हम counter-act कर सके तो इसको समझाने के लिए जैसे हमने एक और slide दिखाई है जैसे कि जैसे यह हमारी ordinary concrete है reinforcement concrete है यह हमारा एक unloaded beam है तो जैसे इसके उपर जब superimposed load लगता है जैसे आप देख सकते हैं तो इसके अंदर क्या होगा इसके अंदर deflection हाजाएगी beam के अंदर और जो नीचे वाले हमारे fibers हैं इसके अंदर you can see there is a crack इस cracks develop हो जाते हैं लेकिन अगर हम इसकी जगापर जैसे आप देख सकते हैं इसके अंदर हमने pre-stressing करके unloaded beam के उपर आप देख सकते हैं इसके अंदर there is a bend इसके अंदर reverse direction में hogging इसके अंदर movement पैदा हो गया और यह हमारी beam की shape इस तरह से हो जाती है नीचे वाले fibers में compression उपर वाले fibers में tension तो जब इस पर load लगता है तो load लगने के बाद यह जो beam मारा it becomes normal अब इसके अंदर आप देख सकते हैं there is no bending इसके अंदर किसी तरह की कोई भी bending नहीं है और यह loaded beam पो दिख रहा है तो इस तरीके से by using this method we can we can create a beams which can take a very heavy load or which can have a very long span तो तो दोस्तों मुझे इसे अब हम आगे चलते हैं इसके अंदर जो आपको तीसरी स्लाइड दिखाई थी यह मैंने आपको पहले दिखा दी है तो दोस्तों अब हम पढ़ते हैं इसका principle क्या है जो हमारा police tracing है या यह किस principle पर काम करता है तो जैसे आपको दिखाएगा है कि यह beam है इसके अंदर यह beam आपको दिखाएगा यह beam का cross section है इसके अंदर हमने यहाँ पर इस concrete के अंदर हमने एक reinforcement provide के tensile reinforcement हमने डाल दिया steel डाल दिया इसके अंदर जिसको कि हम tension इसके अंदर create करके हम इस fiber के अंदर जो ये हमारा cross section है आप देख सकते हैं है इसके अंदर हमने compression पuftया कर दिया तो यह uniform compression इसके अंदर यह beam के अंदर प्याद हो गया पूरे through-out beam के अंदर compression प्याद हो गया तो अभी इसके बार जब उसके ओपर जिब load लगता है आप देख सकते हैं, लोड लगने की वज़े से इसके अंदर, जब superimposed load लगेगा, तो superimposed load लगने की वज़े से आप देख सकते हैं, कि जो उपर वाले fibers, उसके अंदर compression आती है, और नीचे वाले fibers में tension आती है, तो ये superimposed load आपको दिखाए गया है, तो उसकी वज़े से क्या होता अल्पीमेटली जो नीचे वाले जो ही हमारे फाइबर्स है नीटल एक्सी से नीची जैसे आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जो टेंचन थी इस कॉंप्रेशन की वज़े से यह हमने टेंचन हमारे बिलकुल खत्म हो जाती है अगर थोड़ी बहुत अगर रह भी जाती है तो इतनी हमारी कॉंक्रीट उसको बियर कर सकती है अधर्वाज हमारी कोशिश यह रहती है कि जो डिजाइन हमारा इस तरह का होता है कि इसके अंदर देर शुड़ पी नो टेंचन इसमें नीचे भी अगर कॉंप्रेशन रह जाए तो कोई दिक्कर नहीं तो आप देख सकते हैं कि उपर कॉंप्रेशन है और नीचे यह हमारे पास जाते जाते यहाँ पर यह टेंचन जो हमारी जीरो हो गई है वेरी लिटल और नो टेंचन तो इसी प्रिंसिपल पर हम काम बतते हैं ताकि जो हमारा सेक्शन है इट शुड़ भी टेंचन फ्री बिलकूर इसके अंदर कोई भी टेंचन ना हो यह हमारा इसका प्रिंसिपल है तो अब हम दोस्तों जैसे पढ़ सकते हैं कि इसके क्या एडवांटेजिस है प्रिस्ट्रेसिंग के तो प्रिस्ट्रेसिंग कॉंक्रीट जैसे आपको बताया है कि इसके अंदर पूरे के पूरे सेक्शन को हम यूटलाइज कर रहे हैं जैसे आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जो यह हमारा section था हमने जो नीचे वाला portion जो concrete का मानते थे neutral axis से नीचे हम यह मान के चलते थे कि इसके अंदर जो concrete है it is of no use यह सिर्फ और सिर्फ concrete को steel को hold करने के लिए है तो जितनी भी इसके अंदर जो tension आएगी इसके अंदर हम compressive stress को introduce कर रहे है तो इसका मुद्विवा कि यह जो हमारा जो नीचे वाला portion था beam का यह भी अपना इसके अंदर काम कर रहा है यह भी load ले रहा है तो इस तरीके से यह जो हमारा beam है यह पूरे के पूरे beam का section इसके इसकी वज़े से फिर इसके अंदर जो quantity होती है concrete की वो कम हो जाती है तो देख सकते हैं जले हैं आरसी से 30-40% concrete actively resists bending thus material is wasted जो material हमारा waste हो जा रहा था वो इसके अंदर हम इसके अंदर पूरी तरह से इस्तमाल कर रहे हैं हम high durability का concrete इस्तमाल करते है members like priestess, poles, slippers can be recast rather than caste institute मतलब इसको factory में हम तयार कर सकते हैं जैसे हम पोल्स का, बिजली के पोल्स में इस्तमाल करते हैं railway के अंदर sleepers में इस्तमाल करते हैं तो यह सारे के सारे जो product से हमारे इनको हम factories में तयार कर सकते हैं और इनको हमें साइट पर कास्ट करने की बजाए हम इसको factory में भी produce कर सकते हैं लेकिन इसके अंदर हम इसको पहले से ही test कर सकते हैं और इसके अलावा हम multiple members can be cast in the same time reducing labor and manufacturing costs क्योंकि इसके अंदर multiple members जो हैं factories के अंदर बार बार उसके बहुत ज़्यादा members at a time हम कास्ट कर सकते हैं तो इस तरीके से जो हमारा piece test concrete है it is very useful और इसको मार्ज के दिन बहुत ज़्यादा इस्तमाल कर रहे हैं लेकिन इसके अलावा इसके कुछ disadvantages भी है तो disadvantages नहीं हैं क्योंकि यह जो piece test concrete है इसको आम जो हमारी labor है वो त्यार नहीं कर सकती इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा skilled labor चाहिए क्योंकि इसके अंदर हमें पहले से ही stress को introduce करना होता उसके अंदर तो इसलिए यह आम हमारी labor काम नहीं कर सकती है और इसलिए इसके अंदर हमें बहुत ज़्यादा costly equipment भी चाहिए experience engineers चाहिए complicated इसके अंदर form work रहता है जो shattering मगारा रहती है वो भी इसके अंदर काफी complicated होती है और इसके अंदर हमें high strength की concrete मतलब minimum M30, M40, M50 तक की concrete का इस्तेमा हम इस्तेमाल करते है ज़र कि ordinary RCC के अंदर हम M20, M25 तक इस्तेमाल करते है लेकिन इसके अंदर minimum जो grade of concrete रहता है that is M30 तो इसलिए इसमें high concrete steel चाहिए और जो यह हमारी जो pre-stress concrete है it is less fire resistant, it is not fiber it is less fire resistant इसकी जो resistance है fire के against भी वो कम रहती है तो इसलिए यह भी इसका English advantage है यह fiber नहीं है, it is fire है it is less fire resistant तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि जो methods of pre-stressing है जो हमारी pre-stressing है इसके हम कौन कौन से methods इसके अंदर में इस्तेमाल करते है तो pre-stressing का मतलब तो वही है कि आप load जो हमारा जो member तयार हो रहा है उसके अंदर load लगने से पहले उसके अंदर stressing उसके अंदर produce करना लेकिन उसके भी हमारे पास दो तरीके है एक कहलाती है हमारी pre-tensioning pre-stress concrete और दूसरी कहलाती है post-tensioning pre-stress concrete है वो दोनों ही pre-stress लेकिन इसके अंदर एक difference हमने इसके अंदर है एक है pre-tensioning और एक है post-tensioning तो इसके अंदर आपको मतलब समझने का जरूरत है कि pre-tensioning का मतलब क्या है और post-tensioning का मतलब क्या है pre-tensioning का मतलब यह है कि इसके अंदर हम जो हमारा जो member तयार हो रहा है उसके अंदर concreting करने से पहले जो हम इसके अंदर जो steel इस्तेमाल कर रहे हैं उसके अंदर tension हम पहले देते हैं concreting करने से पहले तो इसलिए इसका नाम हमने रखा pre-tensioning मतलब इसके अंदर कि जो हम concreting करेंगे जब तो concreting करने से पहले ही जो इसके अंदर जो members होंगे जो steel होगा उसके अंदर हम tension डाल देते हैं तो इसलिए इसका नाम हमने रखा pre-tension और जो हमारा दूसरा method है post-tension उसके अंदर concreting पहले करते हैं फिर उसके बाद उस member के अंदर हम stress को introduce करते हैं तो इसलिए that method is known as post-tensioning method लेकिन इसके अंदर जो pre-stressing है वो मतलब ही है कि इसके अंदर जो member जब use में आएगा तो use में आने के बाद जो उसके अपर जो external load लगेगा या इसके अंदर जो superimposed load लगेगा उससे पहले इसके अंदर हमने stressing की हुई है तो आप समझने की कोशिश करते हैं about the meaning of pre-tensioning in this method tendons are enclosed temporarily against some apartments and then they are pulled by using jack type devices जैसे आप देख सकते हैं कि यह हमारे यह apartment walls है इसको हमने यहां से fix किया हुआ है और यहां पर हमने jack लगा अगर इसको हमने खैचना है तो यह जैसे sleepers वगरा बनाते हैं factories के अंदर electric poles बनाते हैं तो उसके अंदर इस तरह का हम bed बना लेते हैं यह pre-stressing bed है तो इसके अंदर at a time हम कई के sleepers इस तरह से cast कर सकते हैं तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि यह हमारा mold है इस mold के अंदर से हमने यह steel wire को गुजारा हुआ है यह आपके steel wire है तो इस steel wire को हम खीच रहे हैं जैसे दिखाया गया यह jack लगाकर इसको मखीच रहे हैं इसमें tension produce कर रहे हैं जितनी की जरूरत है जो हमें जितनी जरूरत है उसके इसाब से इसके अंदर हम tension create कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं jack को खीच कर फिर उसके बाद यह mold बना हुआ है इसके बाद हमने क्या कि इसके अंदर mold के अंदर concreting कर दी जो concrete जो भी आपने जिस grade की भी डालने थी उस grade की concrete इसके अंदर आपने डाल दी अब इसके बाद हम इसको 28 दिन तक strength gain करने के लिए छोड़ देते हैं क्योंकि जो हमें पता है कि जो concrete जो है it gains its maximum strength between 28 days तो उसके edge routine में जैसे 18 दिन तक हम इसकी curing मजारा करते हैं और इसके अंदर हमने इसको agitie छोड़ दिया strength gain करने के लिए 18 दिन के बाद फिर हम क्या करते हैं यह जो हमारे tendons हैं को यहाँ पर हम बहार से cut कर देते हैं तो जैसे हम cut करते हैं तो इसके अंदर tension थी इस tendon के अंदर तो यह अपने साथ कोशिश करता है कि यह अपनी original position में चला जाए तो यह अंदर खिचने की कोशिश करता है तो इसकी तो उसकी वज़े से क्या होता है यह concrete के अंदर यहाँ पर नीचे वाले portion में compressive stress पैदा हो जाती है और यह उपर वारा जो portion है हमारा इसके अंदर tensile stress पैदा हो जाती है tension आ जाती है उपर नीचे आ जाती है compression जो यह हमारा purpose था हम यह चाते हैं कि इसके अंदर नीचे compression आ जाए और उपर tension आ जाए तो जब इस member को फिर जब हम इस्तेमाल करते हैं किसी भी purpose के लिए जब हम इस्तेमाले sleeper है जब हम इस्तेमाल करते हैं तो जब इसके उपर load लगेगा इसके वज़े से rails जाएंगी यह rail बिचा देंगे इसके उपर दोनों तरफ से फिर इसके उपर जब transportation होगा इसके उपर जब विकल पास करेंगे तो जब इसके जो superimposed road लगेगा तो उसकी वज़े से इसके अंदर bending आएगी तो bending आएगा बलब it will become normal तो इसकी वज़े से जो आप देख सकते हैं कि यह जो हमारा purpose था गए इसके अंदर जो नीचे tension तो इसके अंदर जो अगर normal sleeper road वास में tension आती वो tension खत्म हो जाएगी इसमें कोई भी tension नहीं आएगी तो यह हमारा purpose था तो इस तरीके से हमने pre-tension करके pre-tension का मतलब इसके अंदर हमने tension दी है concrete डालने से पहली तो इस तरीके से हम इस method का इस्तिमाल करते हैं pre-tension का तो यह छोटे members के लिए इस तरीके को हम इस्तिमाल करते हैं जैसे कि मानले आपको यह railway slippers बनाने हों या electric poles बनाने हों या मानले आपको pipes बनाने हों तो उस तरह से जैसे circular pipe हम बनाते हैं तो circular pipe के अंदर भी इस तरीके के method को हम इस्तिमाल कर सकते हैं तो कहने का मतलब यह जो छोटे हमारे structure होते हैं छोटे members होते हैं हमारे उनको उनके अंदर हम pre-tensioning method का इस्तिमाल करते हैं अब हमारा दूसरा method है post-tensioning method तो post-tensioning आप मतलब जैसे मैंने आपको बताया कि इसके अंदर concreting पहले करते हैं और फिर उसके बाद इसके अंदर हम tension प्रोवाइड करते हैं members के अंदर तो जैसे आप देख सकते हैं हमारा casting bed है इस casting bed के अंदर हमने बीच में एक duct छोड़ दिया हमने concrete के खास्ट कर लिया जो हमारा concreting का था प्रोसेस था उस तरीके से हमने इसके अंदर जो यह हमारी क्या नाम है इसके अंदर form पर करके जो भी हमारा था उसके अंदर हमने concreting कर दी और concreting के साथ साथ हमने क्या कि इसके अंदर एक बीच में duct डाल दिया duct जिसे आप देख सकते हैं hole इसके अंदर छोड़ दिया एक pipe का और फिर उसके बाद duct छोड़ने के बाद फिर हमने क्या किया इसके अंदर जो भी हमारी tension करने के लिए जो इसके अंदर आपने cable डालने थी stands डालने थे wire डालने थी इसके अंदर jack लगाकर और इसके अंदर हमने peering plate लगा दी साइड में इसके और इसको jack लगाकर हमने इसके अंदर tension produce की तो जयासे हम इसके तैंशना प्रोडिउस करते हैं तो क्या होती है इसमेंबर के अंदर यह जो भी हमारा यह जो bearing plates है इसकी वज़ये से इसमेंबर के अंदर कॉंप्रेशन इंटोड्यूस हो जाती है और विद्बाद में यह जो duct है हमारा इसको हम grout से भर देते हैं तो यह जो method है हमारा this method is called post-tensioning method तो post-tensioning मतलब पहले हम इसमें concreting की और फिर उसके बाद इसके अंदर हमने tension पैदा की तो इसलिए इसका नाम हमारा है post-tensioning method तो यह जो इस तरह का post-tensioning method है इसको माम तोर पर बड़े बड़े structures बगारा बनाने के अंदर इस method का हम इस्तमाल करते हैं जैसे bridges बनते हैं beams बनते हैं बड़े बड़े expand की तो उसके अंदर इस method का मेश्पार इस्तमाल करते हैं जैसे आपने dilloo में देखा हुआ मैٹरोस बनी हुних हैं उसके अंदर बहुत बड़े-बड़े हमने beams का इस्तमाल किया है जैसे माले bridges बन रहे हैं हमारे तो उनके अंदर भी इस method का हम इस्तमाल कर रही है तो तो अब हम advantages और this advantages की बात करते हैं कि जो हमारा pre-tensioning method इसके क्या advantage है तो यह जो pre-tensioning method है it is advantages for the factory production जैसे factory के अंदर इसका हम इस्तमाल करते हैं क्योंकि यह छोटे method members होते हैं इसके factory में भी प्रोडूस कर सकते हैं और several members can be casted at one time on the same casting bed तो बहुत सारे method members को हम साथ साथ कास्ट कर सकते हैं लेकिन इसके disadvantages भी है तो disadvantage के आया है कि इसके अंदर जो अबटमेंट्स जो होना चाहिए it should be very strong क्योंकि इस तरह का methods होता है हम factory में इनको बना सकते हैं क्योंकि वहाँ पर इस तरह का develop पर सकते हैं site पर बनाना बड़ा मुश्किल लेता है और इसके अंदर the members are restricted as heavier and cylinder members are difficult to transport क्योंकि इस तरह जो जितने अगर members बनेंगे हमारे उनको हम site पर transport नहीं कर पाते हैं क्योंकि जितना ज्यादा भारी structure हो जाएगा और slender members होंगे तो उनको transport करना मुश्किल रहेगा और इसके अलावा loss of pre-stress is more pre-stress का loss यह भी हम आगे members है उसमें उसका loss ज्यादा होता है in comparing to the post-tensioning method तो इसलिए यह भी इसका disadvantage है अब हमारी हम बात करते है advantages of post-tensioning method तो इसके अंदर इस method को हम cast in situ as well as method can be constructed with this method cast in situ and pre-cast members तो इसके साइट पे भी और factories दोनों में इसका हम method का हम इसके इसके और इसके अंदर the loss of pre-stress से वो कम रहता है and there is no limit of casting as the method can be applied at site also site पे इसको हम इसके इसके अंदर there is no limit लेकिन इसके अंदर disadvantage क्या है कि इसके अंदर हमें added cost हो जाती कि उसमें grouting करने पड़ती है sheet इसके अंदर जो मैंने duct के बारे में पताया था वो सब छोड़ना पड़ता है और इसके अंदर complications भी हो जाती है तो जो ducts के अंदर जो हमारे members जो होते हैं steel के members होते हैं उनके अंदर उनको anchor करना भी और उनको पकड़ के रहना उनके friction की भी problem आ जाती है तो इस तरीके से यह इसके disadvantage है लेकिन यह disadvantage जो है इनको खत्म कर सकते हैं by proper oiling बगारा जो wires वे होती हैं उसके अंदर अगर उनकी अगर proper oiling बगारा करें या jacks बगारा proper बढ़िया इस्तिमाल करें तो यह जो हमारी disadvantage है कम हो जाती है तो इसलिए मामतोर पर जो structures है उनको post tensioning में और जो छोटे हमारे members रहते हैं उनको pre tensioning में बनाते हैं तो दोस्तों जैसे मैंने अगर आपको बताया था कि material use होता है इसके अंदर that is a very high quality तो इसके अंदर जैसे बताया गया है कि जो concrete minimum M40 for pre tensioned system and M30 for the post tensioned system जो अगर pre tensioning member है हमारे उसमें minimum M40 grade होना चाहिए और post tensioning के लिए M30 grade concrete काम इस्तेमाल करते हैं The concrete used in PSE should be well compacted High strength concrete is used in PSE for the following reasons Use of high strength concrete results in the smaller section छोटे section बना सकते हैं Higher strength concrete offers high resistance in tension, shear bond and bearing loss of pre-stress occurs less loss of pre-stress Pre-stress के जो loss है अगर high strength concrete होगी तो वो कम रहेगा तो इस वज़े से हम high strength concrete का इस्तेमाल करते हैं इसी तरह से जो steel है steel भी इसके अदर हम very high strength इसके अदर हम इसके अदर हम इसके अदर जैसे मैंने आपको बताया है कि जो इसमें हमें पहले tension produce करनी होती है तो जो अगर हम normal अगर steel इस्तेमाल करते हैं जैसे आपको पता है कि FV415, FV500 तो उसके अंदर 500 न्यूटन पर mm2 की strength वो उसमें ज़्यादा से जगा उसके अंदर strength रहती है लेकिन हमें तो बहुत ज़्यादा strength रही है तो इसलिए फिर उसके अंदर हम high tendons का इस्तेमाल करते हैं तो tendons जो होती है इसके हम दो-तिन terms का हम इस्तेमाल कर रहे हैं यह को बहुता है tendon तो tendon का मतलब भी होता है कि these are high strength wires having diameter from 1.5 to 8 mm यह इसका diameter है single wire होती है तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर 8 mm wire है तो इसकी tensile strength जो है it can be up to 2,3,5,0 newton per mm square कितनी strength है 2350 newton per mm square 2 mm wire 2200 2200 newton per mm square 3 mm, 4 mm up to 8 mm तक हम इस्तेमाल करते हैं तो जो single wire होती है it is called tendon अब उसके बाद दूसरे इसके अंदर हम जो इस्तेमाल करते हैं wire strands और cables wire strands का मदल भी है कि bundle of wire spun together जैसे आपने बिजली की तार देखी हुई जैसे क्योंकि आपस महुंकर वरोड़ी देए हम उसको लपेट देए तो इस तरह से जो वो बनती है उसको strands बोलते है wire strands जो आज कल जो wire आ रही है आप देख सकते हैं बिजली की तार जो होती है तो उनको कैसे आपने उसको strands बनाया हुआ है तो जैसे इंडेड mm, दो mm, पांच mm की जो steel जो आज कल जो बिजली कॉपर wire है हम इस्तेमाल कर रहे हैं यह wire strands तो उसके अंदर आप देख सकते हैं कि इस तरह से हम 7 mm से लेकर 17 mm तक के हम उसके अंदर strands बना लिते हैं तो यह post-tensioning method में इसका हम इस्तेमाल करते हैं इसी तरह से तीसरी इसके अंदर टाइप होती बार्स तो 10 mm से ज़्यादा के जो diameter जो बार्स हम high strands शाहिल बार्स का भी कई जगे पर हम इस्तेमाल करते हैं तो यह को बार्स तो जो steel जो होती है इसके अंदर जो हमारे pre-stress concrete में तीन टाइप के इस्तेमाल करते हैं tendons, wire strands and bars तो दोस्तों हमारा इसके अंदर जो यह last topic है that is loss of pre-stress तो जैसे मैंने आपको बताया था कि जो हमने pre-stressing किसके अंदर की है तो वो with the passage of time यह जो धीरे-धीरे जो है हमारी pre-stress कम हो जाती है तो हमें इतनी उसके अंदर planned way में उसको pre-stressing करनी होती है ताकि यह जो structure है हमारा उसके अंदर with the passage of the time उसके अंदर जो pre-stress अज़र कम भी हो तो इतनी उसके अंदर minimum रह जा है कि हमारा structure safely हम उसको इस्तमाल कर सके है The pre-stressing force applied to the members does not remain constant but decreases with the passage of time The amount of pre-stressing force which get reduced with the passage of time is known as a loss of pre-stress तो उसको हम loss of pre-stress बोहते है and it varies 50 to 20 percent of the initial pre-stressing 15-20 percent तक जो हमने initial pre-stressing की है उससे उसकी value कम हो जाती है तो विता प्रेश जो धीरे देरे तो इसका हम भी है कि हम उसके अंदर इतनी pre-stressing करने चाहिए ताकि यह loss भी हो जाए तो भी हमारा structure safe रहे तो इसी लिए हम इसको पढ़ रहे है तो हम अब पढ़ते हैं वह इसके अंदर जो pre-stressing जो है वो किस-किस कारन से उसके अंदर loss होता है तो यह जो अलग-अलग methods अलग-अलग इसके अंदर जो technique जो हम इस्तवाल करते हैं तो उसके अंदर आप उसके अंदर friction हो जाता है तो इसको हम कम कर सकते हैं friction को तो उसे यह जो हमारा loss होगा वो कम रहेगा तो जो post-tensioning method होता है उसके अंदर ही इस तरह का यह जो loss होता है हमारा loss of pre-stress due to the friction तो इस तरह जो loss होता है हमारा ये post-tensioning method में ही होता है अब दूसरा हमारा loss जूरता elastic deformation, shortening of concrete तो जैसे जो हमारा pre-tensioning method था तो pre-tensioning method के अंदर हम जैसे concrete जैसे हमने steel को cut किया तो cut करने से क्या होता है कि वो जो steel जो है उसके अंदर shortening होती है तो वो अपनी shortening के साथ साथ concrete को भी उसके अंदर shortening आ जाती है तो उसकी वज़े से जो हमने जो इसमें stress पैदा की थी उसके अंदर थोड़ी सी कम ही आ जाती है तो इस वज़े से हमारी जो pre-stress है उसके अंदर कुछ नुकसान हो जाता है तो इस तरह के जो loss of pre-stress को बोलते है loss due to the elastic deformation of concrete तो यह जो हमारा elastic deformation माला जो है यह shortening of concrete है इस हैपन्स इंदा pre-tensioning method तो तीसरा हमारा loss है loss due to the shrinkage of concrete तो with the passage of the time जैसे आपको पता है कि धेरे धेरे जब concrete हमारी dry होती है सुकती है तो उसके अंदर भी concrete के अंदर shrinkage आती है तो उस shrinkage की वज़े से भी हमारी जो pre-stress है उसके अंदर भी कुछ उसके अंदर loss हो जाता है कुछ कम हो जाती है तो इसको भी हम क्योंकि high strength concrete इसमाल करते हैं तो इस वज़े से हमें shrinkage कम रहती है तो इसकी वज़ेसे भी प्रीस्टेस में कुछ लाउज रहता है फोर्थ वन इस लाउज डूट टूट टा रिलेक्सेशन अप स्टील तो जैसे जैसे विद अप्रेसिज अफ टाइम तो जो कॉंक्रीट जो आपने स्टील इस्तेमाल किया है उसके अंदर भी धिरेसे रिलेक्सेशन जो रिलेक्स होता जलाजाता है जो स्टील है हमारा मसलब उसके अंदर जो आपने टेंशन पारीड टी तो वो धीरे धिरे विद शबुड़े हिए थोड़े सी रिलेक्स होनाती है तो उसका भी हमें ध्षा नहीं ध्यान रहना हो था है कि इसकी वाईसे हमारा क्किना लाउस होगाना है The loss due to the creep of the steel तो यह हमारा जो concrete है loss due to the creep of concrete जो concrete की एंदर creeping होती है Without pressing of the time धीरी धीरे Concrete is short and हो जाती armor तो वो उसको creep of concrete होते है तो उसकी वजए से भी there is a loss, हमारा जो प्रिश्टे से उसके अंदर कुछ loss हो जाता है उसका and the last one is loss due to the sleepage of the tendon and anchorage system जब हम post-tensioning जो method है उसके अंदर जो tendons हैं, उसको जब हम खीच रहे हैं, तो उसके अंदर भी जो anchorage system के अंदर से क्योंकि ये mechanical system है, तो जब आप उसको उसके अंदर पकड ग्रिप नहीं रहती है, तो उसकी वज़े से भी जो tendons है हमारे, उसलिप उज़ाते हैं, तो उसकी वज़े से भी कुछ जो है हमारी pre-stress का loss हो जाता है, तो ये जो शड़ा वाला ये हमारा loss है, this happens generally in the post-tensioning method तो दोस्तों हम जो इतने भी ये pre-stress आपको ये loss बताई गए हैं इन सभी कहाम उसके अंदर ध्यान रखते हैं, कि कितना हमारा इनकी वज़े से loss हो सकता है, pre-stress हमारी कितनी कम हो सकती है तो हम इन सभी चीज़ों का ध्यान में रखते हुए उसके अंदर जब initial pre-stressing जब हम करते हैं, तो उसके अंदर इन सभी चीज़ों का ध्यान में रखते हुए उसके अंदर उतनी values को पहले से ये advance में बढ़ा करते हैं ताकि loss होने के बाद भी ये हमारा structure safe रहे तो दोस्तों आपको आज जो ये हमारा chapter था pre-stressing का इसके अंदर आपको एक basic introduction pre-stress के बारे में मोटा-mोटा आपको तोर पर बताया गया है कि ये जो pre-stress है, क्या चीज़ है कैसे हम किस method का इस्तमाल करते हैं और किस type के structure इससे हम create कर सकते हैं तो मुझे उमीद है कि आपको ये समझ में आया होगा और ये इसको आप अच्छे से अगर मान लिया अपने दोस्तों को मित्रों को आगे इसको share करेंगे ज़्यादा सज्यादा और इसको आप इसको subscribe परेंगे channel को और share करेंगे Thank you very much